बहुत से ट्विस्ट से भरी ये कहानी है सुमी और उसकी छोटी बहन की, जिनमें आपस में बहुत प्यार होता है। उनकी सौतेली माँ का बिहेवियर उनके साथ बिल्कुल सही नहीं होता, जिसके कारण दोनों बहनें उसे बिल्कुल पसंद नहीं करती। पहले सीन में दिखाया जाता है कि सुमी को दिमागी बीमारी होने के कारण उसका हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है, जहां उसको डॉक्टर्स फोटोज दिखाकर उसके पास्ट के बारे में पूछते हैं। अगले ही सीन में हम देखते हैं कि सुमी और उसकी बहन अपने पिता के साथ कहीं से वापस आते हैं। दोनों आपस में बहुत हंस खेल रही होती हैं, तभी अंदर से उनकी सौतेली माँ की आवाज़ आती है और दोनों बहनों के चेहरे पर डर और उदासी दिखती है। जब उनकी सौतेली माँ उनसे बात कर रही होती है तो सुमी अपनी बहन का हाथ पकड़े रहती है ताकि वो उसकी डांट से डर ना जाए। सुमी अपनी बहन की बहुत केयर करती है और हमेशा उसे सौतेली माँ से प्रोटेक्ट करती है। सुमी को ये भी लगता है कि उसकी सौतेली माँ उसके पिता को दिखाने के लिए उसका कमरा संभालती है और सिर्फ उसी के सामने उन दोनों के साथ अच्छा बर्ताव करती है। और फिर जब उसके पिता वहाँ से चले जाते हैं तो उसका बिहेवियर दोनों के लिए चेंज हो जाता है। इन सबसे इरिटेट होकर सुमी अपने पिता के कमरे में जाती है और इससे पहले कि उसकी सौतेली माँ उसका कमरा भी समेट पाए, वो अपने पिता का कमरा समेट देती है, जिसे देखकर उसकी सौतेली माँ को बहुत गुस्सा आता है, जिससे वो उन्हें कहती है कि वो सिर्फ तुम्हारे पिता ही नहीं बल्कि मेरे पति भी हैं। फिर दिखाया जाता है कि सुमी के पिता फ़ोन पे किसी से बात कर रहे होते हैं और ये कहते हैं कि यहाँ चीज़ें और ख़राब होती जा रही हैं और सुमी की तबीयत भी पहले से बिगड़ती जा रही है। साथ में वो फ़ोन पे ये भी बताते हैं कि आज डिनर पे उसने सुमी के अंकल और आंटी को इनवाइट किया है। टेबल पे खाना खाते वक्त हमेशा की तरह सुमी और उसकी सौतेली माँ बहस कर रहे होते हैं, जिस पर उनके पिता वहाँ से उठकर चले जाते हैं और उसकी सौतेली माँ के आगे दवाइयाँ रख देते हैं। सुमी की बहन जो अपनी सौतेली माँ से बहुत डरती है, वो रात को सपना देखती है कि वो उसे डराने की कोशिश कर रही है, जिससे डरकर वो भागकर सुमी के पास चली जाती है और उसकी बहन उसे अपने पास ही गले लगाकर सुला लेती है। सुमी को भी रात को डरावने सपने आते हैं, जिसमें वो अपनी असली माँ को देखती है और अपनी बहन को बुरी तरह से जख्मी भी देखती है। फिर उसे दिखता है कि उसकी माँ का सिर कट गया और उस पर उसकी सौतेली माँ का सिर लग गया, जिसके बाद वो डर कर उठ जाती है। फिर सुमी नीचे पानी पीने जाती है, जहां वो देखती है कि उसकी सौतेली माँ की तबीयत भी ठीक नहीं है और वहीं पर सुमी को अपनी माँ का एक पुराना डिब्बा दिखता है, जहां उसकी फैमिली की सारी फ़ोटोज़ होती हैं और सुमी और उसकी बहन की छोटे हुए की फ़ोटोज़, जहां दोनों अपने माँ बाप के साथ बहुत खुश दिखती हैं।
तभी उन फ़ोटोज़ में उसको अपनी सौतेली माँ की फ़ोटो दिखाई देती है, जिसे देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है और तभी उसकी बहन वहाँ आकर उसे शांत रहने के लिए कहती है। और सुमी देखती है कि उसकी बहन के हाथों में चोट के निशान थे, जिस पर उसे लगता है कि उसकी सौतेली माँ ने ही उसकी बहन को मारा है। रात को सुम्मी के अंकल और आंटी सबसे मिलने आते हैं। टेबल पे सुम्मी के पापा और सौतेली माँ उसके अंकल आंटी के साथ खाना खा रहे होते हैं और उसकी सौतेली माँ अजीब सी बातें कर रही होती है। तभी उसकी आंटी का दम घुटने लगता है और वो टेबल से नीचे गिर जाती है। वापस जाते वक्त वो अपने पति को बताती है कि जब वो गिरी थी तब उसने वहाँ एक छोटी बच्ची की आत्मा देखी थी और उसे लगता है कि उस घर में काली आत्मा का साया है। अंकल आंटी के जाने के बाद उसकी सौतेली माँ को भी अजीब फील हो रहा होता है और उसे भी वही आत्मा दिखती है जो सुम्मी की आंटी को दिखी थी। तब वो भागकर अपने पति को बताने जाती है, पर उसका पति उसकी किसी बात पे इंटरेस्ट नहीं लेता और वो सुम्मी के पास जाकर उसे पूछता है कि आखिर ये सब क्या चल रहा है, जिस पर सुम्मी उस पर बहुत चिल्लाती है और गुस्सा करती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके पिता सौतेली माँ के बुरे बर्ताव को रोकने के लिए कुछ नहीं कर रहे। फिर सुम्मी अपनी बहन के साथ खेलते हुए उसे ये सिखाती है कि बर्ड्स को कैसे मारा जाता है और अगले दिन घर में मरी हुई बर्ड्स को देखकर छोटी बहन को अलमारी में बंद कर देती है। जब सुम्मी को पता चलता है, वो जाकर अपनी बहन को अलमारी से निकाल लेती है। आवाज़ें सुनकर उनके पिता भी वहाँ आ जाते हैं, जिस पर सुम्मी अपने पिता से ढंग से बात नहीं करती और उनसे फिर वही सवाल पूछती है कि उनकी सौतेली माँ उस पे और उसकी छोटी बहन के साथ इतना बुरा बर्ताव करते हैं और फिर भी वो क्यों उसे कुछ नहीं कहते। यहाँ कहानी में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आता है और उसके पिता सुमी के सवाल पे उसे कहते हैं कि उसकी छोटी बहन बहुत समय पहले मर चुकी है, जिसे सुनकर सुमी शॉक्ड हो जाती है। अगले दिन सुमी को अपने कमरे से ज़ोर ज़ोर की आवाज़ें सुनाई देती हैं। जब वो बाहर जाकर देखती है तो उसकी स्टेप मदर बोरिए में किसी को ज़ोर ज़ोर से मार रही होती है और सुम्मी को लगता है कि उस बोरी में उसकी बहन है, जिस पर उन दोनों की बहुत लड़ाई होती है और जैसे ही उसकी स्टेप मदर उसे मारने लगती है तभी सुम्मी के पिता वहाँ आ जाते हैं। वो सुम्मी को सोफे पर बिठाते हैं और तभी प्लॉट में एक और ट्विस्ट आता है, जहाँ दिखाया जाता है कि सुम्मी की जगह सोफे पे उसकी सौतेली माँ बैठी थी। फिर सौतेली माँ को खड़ा दिखाया जाता है और फिर से सोफे पे सुम्मी को बैठी दिखाया जाता है और उसके पिता सुम्मी से ही उसको हॉस्पिटल ले जाने की बात कर रहे होते हैं। फिर फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि शुरू में कार में सिर्फ दो ही लोग आए थे, सुम्मी और उसके पिता, और जब वो घर में आए थे तो उनकी सौतेली माँ भी घर पर नहीं थी।
दरअसल सुम्मी को मल्टीपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर नाम की बीमारी थी, जिसके कारण वो अलग अलग वक्त में दो पर्सनैलिटीज़ बन जाती थी। कई बार वो एक केयरिंग बहन बन जाती थी और कई बार बुरी स्टेप मदर, यानी वो अपनी इमेजिनेशन में दो रोल प्ले कर रही थी। इसीलिए जब भी सौतेली माँ पिता से बात करने जाती थी तो वो कोई जवाब नहीं देता था, क्योंकि वहाँ कोई होता ही नहीं था। और दवाइयाँ भी सुम्मी के लिए थी, ना कि उसकी माँ के लिए। फिर सुम्मी को हॉस्पिटल लाया जाता है, जहाँ असल में वही नर्स जिसको वो अपनी सौतेली माँ इमेजिन कर रही होती है, वो मिलने आती है। वो सुम्मी को कहती है कि वो फिर से उसे हॉस्पिटल में मिलने आएगी और फिर वो सुम्मी के पिता के साथ बैठकर कार में घर चली जाती है। फिर आता है सबसे बड़ा ट्विस्ट। यहाँ दिखाया जाता है कि हॉस्पिटल में बैठी सुम्मी और घर में बैठी नर्स को सेम आवाज़ें सुनाई देती हैं, एक विसल बजने की। और नर्स को भी वही छोटी बच्ची की आत्मा दिखती है जो सुम्मी की आंटी को दिख रही थी। वो उसी वक्त उसे मार देती है और सुम्मी के चेहरे पे एक मुस्कान और खुशी दिखती है, जैसे उसको वहाँ क्या हो रहा हो सब पता हो। फिर लास्ट में पूरी स्टोरी दिखाई जाती है कि जब उस नर्स को अपॉइंट किया गया था और उसका सुम्मी के पिता के साथ अफेयर चला था, इस अफेयर का पता चलते ही सुम्मी की माँ ने उसकी छोटी बहन के क्लोजेट में खुद को मार लिया था। और जब उसकी छोटी बहन अपनी माँ को बहुत बचाने की कोशिश करती है तो पूरा क्लोजेट उस पर गिर जाता है और उसका दम घुटने लगता है। तब वो नर्स ये आवाज़ें सुनकर वहाँ जाती है, लेकिन बिल्कुल लास्ट में उसकी बहन को बचाने का सोचती है। लेकिन इससे पहले कि वो उसे बचा पाती, तभी इन सबसे अनजान वहाँ सुम्मी उसके साथ झगड़ा करने आ जाती है और उस नर्स को और गुस्सा आ जाता है और वो उसकी बहन को ऐसे ही छोड़ देती है और सुम्मी से कहती है कि ये मोमेंट उसकी लाइफ का सबसे बड़ा पछतावा होगा। और यहीं पर कहानी ख़त्म हो जाती है।